ये सितारे कितने दूर क्यों ना हो, ये ब्रह्मांड कितना बड़ा क्यों ना हो, लेकिन मनुष्य की इच्छा शक्ति के आगे, मनुष्य की कल्पना शक्ति के आगे उसे हर बार सीमित ही होना पड़ा है। मनुष्य ने जब जब अपनी कल्पना शक्ति का उपयोग करके नए नए आविष्कार किए हैं, तब तब हर एक मनुष्य को लगा है कि उसके अंदर असीमित क्षमताएँ हैं। जी हाँ, जिस प्रकार से इस ब्रह्मांड के अंदर असीमित क्षमताएँ हैं, उसी प्रकार से मनुष्य के अंदर भी असीमित क्षमताएँ हैं। और ये सब कुछ हुआ मनुष्य ने किए हुए आविष्कार के कारण। जैसे मनुष्य अपने ऊपर विश्वास करके नए नए आविष्कार करता गया, उसके अंदर की क्षमताएँ, उसके अंदर का विश्वास और दृढ़ होता गया और मजबूत होता गया। आज हम ऐसे ही आविष्कार के बारे में बात करने वाले हैं और वो आविष्कार है Telescope. Telescope एक ऐसा आविष्कार था मनुष्य ने किया हुआ जिसकी वजह से हम स्पेस टेक्नोलॉजी की तरफ मजबूती से कदम बढ़ाते रहे। हमने स्पेस टेक्नोलॉजी को पढ़ना शुरू किया और ये वही आविष्कार था, ये वही Telescope था जो हमें विश्वास दिला रहा था कि आप भी इस ब्रह्मांड के कई सारे रहस्यों की खोज कर सकते हो। तो आज हमें पढ़ना है Telescope. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के धमाकेदार लेक्चर को। तो observing space telescope का लेक्चर नंबर टू आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं। इसके पहले एक लेक्चर ऑलरेडी वाईटी के ऊपर अपलोड हो चुका है। इसी लेक्चर का light के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन उस लेक्चर में हमने आपको दी हुई है। तो आज के जो सब टॉपिक है वो सब टॉपिक है ऑप्टिकल Telescope और Radio Telescope. ये दोनों ही Telescope के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी आज के लेक्चर में आपको मिलने वाली है। चलिए शुरुआत करते हैं। ऑप्टिकल Telescope, देखिए जैसे ही आपने नाम सुना है ऑप्टिकल Telescope, तो ऑप्टिक्स की यहाँ पे बात हो रही है, मतलब यहाँ पे ग्लास की बात हो रही है, यहाँ पे लेंस की बात हो रही है। मतलब समझ लीजिए ये जो Telescope बना हुआ है वो किससे बना हुआ है, लेंस का उपयोग करके ये लेंस, ये जो ऑप्टिकल Telescope है वो बना हुआ है। तो देखिए करना क्या है, ये जो ऑप्टिकल Telescope बनता है वो किससे बनता है, लेंस से बनता है। आपको दो या दो से ज्यादा लेंसेज का उपयोग करके इस ऑप्टिकल Telescope को बनाना पड़ेगा। यही आप, यही यहाँ पे बोला गया है, टू और मोर लेंसेस आपको लगेंगे, टू और मोर लेंसेस, दो या दो से ज्यादा लेंसेज का उपयोग करके आप ऑप्टिकल Telescope को बना सकते हो। अब इसमें दो चीजें होती है, एक होता है आपका ऑब्जेक्टिव, दो लेंस यहाँ पे होते हैं, एक होता है आपका ऑब्जेक्टिव लेंस, एक होता है आपका आई पीस लेंस। तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है वो सेलेस्टियल बॉडी से light कलेक्ट करता है, और जो आपका आई पीस होता है जिसके अंदर से आप देखते हो और वो इमेज को क्या करता है, मैग्नीफाइड करता है, वर्चुअल इमेज बनाता है, मैग्नीफाइड इमेज बनाता है। तो दो लेंसेज यहाँ पे आपको बेसिकली लगते हैं। अब ऑब्जेक्टिव, मतलब समझ लीजिए कि जो हेवनली बॉडीज से मैक्सिमम लाइट तैयार करने के लिए बड़ा सा लेंस होता है, इसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव। और दूसरा जो होता है वो होता है आई पीस, ठीक है ना। ऐसी दो चीजें यहाँ पे होती है। अब आपको पता है कि जब हम जब हम लेंसेज का उपयोग करेंगे तो लेंसेज का उपयोग करेंगे तो लाइट जैसे ही लेंसेज के अंदर एंटर करेगी तो वो क्या होने वाली है, रिफ्रैक्ट होने वाली है, अपने डायरेक्शन से वो भटकने वाली है। तो लाइट लेंसेज में आएगी तो लाइट का क्या होगा, refraction होगा। इसीलिए लेंसेज का उपयोग करके जो आपने Telescope बनाया उसे हम बोलते हैं रिफ्रैक्टिंग Telescope. उसे हम क्या बोलते हैं, रिफ्रैक्टिंग Telescope उसको बोलते हैं। तो ये बात आप ध्यान में रख लीजिए कि इसको रिफ्रैक्टिंग Telescope भी बोला जाता है। चलिए अब ये थोड़ी सी डायग्राम इसको बना लेते हैं एक बार हम, कि थोड़ा सा आपको आसानी हो जाए समझने में कि ये होता कैसे है, ऑप्टिकल Telescope काम कैसे करता है। तो देखिए यहाँ पे होता है आपका ऑब्जेक्टिव, एक बड़ा सा लेंस जो कि सेलेस्टियल बॉडी से लाइट को कलेक्ट कर रहा है। सेलेस्टियल बॉडी से लाइट आ रही है और ये लाइट को क्या करेगा, कलेक्ट करेगा अपने फोकस पे। ऑब्जेक्टिव के फोकस पे क्या होने वाली है, लाइट कलेक्ट होने वाली है। देख लीजिए जरा क्या हुआ, इसके फोकस पे लाइट कलेक्ट हो गई। तो यहाँ पे ये जो ब्लू कलर की आपको लाइन दिख रही है, यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे इमेज बनी है उस सेलेस्टियल बॉडी की। लेकिन आपको इस इमेज को देख करके कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी मैग्नीफाइड वर्जन को देखना पड़ेगा, तभी हमको वो सेलेस्टियल बॉडी समझने, समझ में आने वाली है। तो हमने क्या किया, दूसरा वाला जो लेंस लिया है, इस लेंस के फोकल लेंथ के अंदर, ठीक है ना, ये जो इमेज है, तो ये इमेज को कहां पे तैयार करना है, इस इमेज को तैयार करना है इस आईपीस के लेंस के फोकल लेंथ के अंदर। जब आप इस आईपीस के लेंस के फोकल लेंथ के अंदर इस ऑब्जेक्ट को रखोगे, ओके, तो ये जो इमेज आपने तैयार की, इस इमेज को यूज करना है as a object for the second second lens. Okay, पहले वाले ने इमेज बनाई, लेकिन पहले वाले ने जो इमेज बनाई वो दूसरे वाले के लिए एज अ ऑब्जेक्ट आपको यूज करनी है। तो ये जो आईपीस है, इस आईपीस के फोकल लेंथ के अंदर ये इमेज तैयार होनी चाहिए। और आपको पता है कि अगर हम लेंस, अगर आप क्या करते हो, कॉन्वेक्स लेंस लेते हो और कॉन्वेक्स लेंस के फोकल लेंथ के अंदर अगर आप ऑब्जेक्ट को रखते हो तो ऑब्जेक्ट क्या बनाता है, ये लेंस क्या बनाता है, उसकी मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज बनाता है। और वही हमें मैग्नीफाइड वर्चुअल इमेज यहाँ पे चाहिए। तो इसलिए हमने इमेज को यहाँ पे बनाया जो कि दूसरे वाले लेंस के फोकल लेंथ के अंदर है। और यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेगा, यहाँ पे ये लेंस क्या करेगा, इस इमेज को मैग्नीफाई करेगा। यहाँ पे ये लेंस इस इमेज को क्या करेगा, मैग्नीफाई करेगा और मैग्नीफाई करके बहुत बड़ी इमेज यहाँ पे बनने वाली है। देखिए यहाँ पे लाइट गया ऑप्टिकल सेंटर में से विदाउट डिफ्लेक्शन पास हो गया। उसके बाद उसके बाद देखिए यहाँ पे लाइट गया, refraction के थ्रू इधर पास हो गया, और, और जब आप यहाँ से देखने वाले हो, जब आप इस आईपीस से देखने वाले हो, तो देखने वाले को ऐसा लगेगा कि तो ये जो इमेज है ना, इसकी बहुत बड़ी मैग्नीफाइड इमेज उसको नजर आने वाली है। तो जो छोटा सा मतलब कोई स्टार आपको दिख रहा था स्पेस में, उसकी इमेज आपने घर बैठे इस सिस्टम का उपयोग करके एक बहुत बड़ी इमेज आपने उसकी बना ली और आप उसको क्या कर रहे हो, अभी ऑब्जर्व ही कर रहे हो बहुत आसानी से। तो इस प्रकार से काम करता है आपका ऑप्टिकल Telescope. लेकिन इस ऑप्टिकल Telescope के यूज में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स भी है। जैसे देखिए ये जो इसका अपर पार्ट होता है, देखिए ये जो लेंस आपने यूज किया, इस लेंस का जो अपर पार्ट है वो लाइट के लिए एज अ प्रिज्म काम करता है। और आपको पता है प्रिज्म में से जैसे ही लाइट एंटर करती है तो उसका स्पेक्ट्रम तैयार हो जाता है। अब यहाँ पे इमेज तो बनी है, लेकिन अगर लाइट यहाँ पे पड़ती है और रिफ्रैक्ट होकर के यहाँ पे आती है तो यहाँ पे आपको लाइट के बहुत ज़्यादा अलग कलर्स भी दिखेंगे। मतलब इमेज तो आपको दिखेगी, लेकिन इमेज के साथ साथ में आपको बहुत सारे स्पेक्ट्रम के थ्रू तैयार हो चुके कलर्स भी दिखेंगे। तो यहाँ पे क्लैरिटी जो है और जो क्वालिटी है इमेज की वो बहुत खराब हो जाएगी। इसलिए ऐसे कुछ ड्रॉबैक्स है। तो थोड़े ड्रॉबैक्स देख लेते हैं इसके कि इसके क्या ड्रॉबैक्स है ऑप्टिकल Telescope के। तो ऑप्टिकल Telescope के कुछ ड्रॉबैक है, कैसे देखो। ऑप्टिकल Telescope में हम क्या करते हैं, ऑप्टिकल Telescope में जो भी हम हेवनली बॉडी देख रहे हैं, ओके, तो उससे बहुत ज्यादा लाइट हमें कलेक्ट करनी पड़ती है। ओके, स्टार जो है बहुत दूर है, उससे पहले ही से लाइट बहुत कम आ रही है, इसलिए हम ऐसा ट्राई करते हैं कि जो सेलेस्टियल बॉडी से हमें लाइट मिले वो बहुत ज़्यादा मिले। और बहुत ज़्यादा लाइट कलेक्ट करने के लिए आपको ऑब्जेक्टिव जो लेंस है, आपका ऑब्जेक्टिव लेंस, उसकी साइज भी आपको बहुत ज़्यादा रखनी पड़ेगी। ज-, अगर आप उसकी साइज को बहुत ज़्यादा रखोगे तब आपको बहुत ज़्यादा लाइट सेलेस्टियल बॉडी से मिलने वाली है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब आप उसकी साइज को बढ़ाते हो, जब आपने ऑब्जेक्टिव के साइज को बढ़ा दिया, तो उससे होगा क्या कि ये जो लेंस है बहुत बड़ा बन जाएगा और उसमें पॉसिबिलिटी है कि वो डिस्टॉर्ट हो जाए, वो यूनिफॉर्म ना रहे। तो ये दोनों भी पॉसिबिलिटी यहाँ पे हो गए। अब देखिए कि आपको ठीक है, आपने बहुत बड़ा ऑब्जेक्टिव लेंस बना लिया लाइट को कलेक्ट करने के लिए, लेकिन इतना बड़ा ऑब्जेक्टिव लेंस बनाने के बाद में आपको क्या करना है, आपको जो, अ, छोटा सा लेंस है वो भी आपको लेना है, आपको आई पीस वो भी यूज करना है। अब ऑब्जेक्टिव और आई पीस दोनों को आपको कंबाइन करके आपका Telescope बनाना है सिलेंडर में। तो अगर आप जितना बड़ा ऑब्जेक्टिव बनाओगे तो आपका जो ऑब्जेक्ट, जो आपका Telescope है उसकी जो लेंथ है वो भी कैसी हो जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। अब उसको मैनेज करना आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो गया, इसलिए ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है कि लेंस को बड़ा बनाओ, उसके बाद में उसकी लंबाई को मैनेज करो, उसको सिलेंडर में दोनों को फिट करो, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती है। तो ये मैनेज करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। और और उसके बाद जो ऑब्जेक्टिव लेंस आपका आपका स्पेक्ट्रम तैयार कर रहा है, उसके जो एजेस है वो स्पेक्ट्रम तैयार कर रहा है, उसके वजह से क्या हो रहा है, इमेज में कलर्स भी आ रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम उसको बोला जाता है क्रोमैटिक एबेरेशन। मतलब इमेज में जो कलर्स आ रहे हैं जो कि नहीं आने चाहिए, इसको बोला जाता है क्रोमैटिक एबेरेशन। तो इसकी वजह से भी बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं ऑप्टिकल Telescope में। तो हमने ऑप्टिकल Telescope की यही सारी बातों को ध्यान में रखते हुए इसको हटा दिया और इसकी जगह पे हमने थोड़े से एडवांस Telescope लाए थे। और ये जो एडवांस Telescope है इसमें हमने लेंस का उपयोग करने की बजाय हमने मिरर का यूज किया, इसीलिए इन Telescope को क्या बोला जाता है, रिफ्लेक्टिंग Telescope बोला जाता है। और ये जो रिफ्लेक्टिंग Telescope है इसमें भी आपको दो टाइप नजर आते हैं, एक होता है आपका न्यूटोनियन Telescope और एक होता है आपका कैसेग्रेन Telescope. तो ऑप्टिकल Telescope में जो प्रॉब्लम आ रहे थे आपको लेंस की वजह से, उसको उन सारे ड्रॉबैक्स को निकालने के लिए हमने जो नए वाले Telescope बनाए तो उसमें हमने मिरर का उपयोग किया। तो उसमें पहला कौन सा है अपना न्यूटोनियन Telescope है और दूसरा कौन सा है कैसेग्रेन Telescope है। अब न्यूटोनियन Telescope काम कैसे करता है ये भी आपको मैं डायग्राम के साथ में बताने वाला हूँ। देखो जरा, तो जो आपका न्यूटोनियन Telescope है इसमें क्या किया जाता है, इसमें सबसे पहले आपको यूज किया जाता है आपका कॉन्केव मिरर। तो कॉन्केव मिरर आपने यूज किया, तो कॉन्केव मिरर आपने यूज करने के बाद में तो जो भी सेलेस्टियल बॉडी आप देख रहे हो तो सेलेस्टियल बॉडी से आने वाला जो लाइट है वो आएगा और इस मिरर के ऊपर पड़ेगा। सेलेस्टियल बॉडी से लाइट आएगा, वो इस मिरर के ऊपर पड़ेगा और इस मिरर के ऊपर पड़ने के बाद में रिफ्लेक्ट होकर के यहाँ पे आएगा वो। तो यहाँ पे आपने क्या किया है, यहाँ पे आपने लगाया प्लेन मिरर, यहाँ पे आपने क्या लगाया प्लेन मिरर। तो इस प्लेन मिरर के ऊपर लाइट पड़ेगा और इस प्लेन मिरर के ऊपर लाइट पड़ने के बाद हमने इसको डाइवर्ट किया इस डायरेक्शन में, ठीक है ना। मतलब ये देखिए, ये जो है ये आपके ऑप्टिकल Telescope का क्या है, एक्सिस है। तो इस एक्सिस के परपेंडिकुलर आपने उसको लाइट को भेज दिया। कैसे भेजा आपने कि सबसे पहले आपने तो कॉन्केव मिरर के ऊपर लाइट को कलेक्ट किया। पहले हम क्या करते थे, ऑप्टिकल जो ऑब्जेक्टिव लेंस था उसकी वजह से लाइट को कलेक्ट करते थे। अभी हम कॉन्केव मिरर का यूज करके क्या कर रहे हैं, लाइट को कलेक्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपने कॉन्केव मिरर लिया, सेलेस्टियल बॉडी से लाइट आया, रिफ्लेक्ट होकर के प्लेन मिरर के ऊपर पड़ा और प्लेन मिरर ने इसको डाइवर्ट करके आईपीस की तरफ भेज दिया। कहां पे भेज दिया, आईपीस की तरफ भेज दिया। ये है आपका आईपीस। तो देखिए बात कितनी आसान हो गई। पहले क्या होता था, इतना बड़ा ऑब्जेक्टिव लेंस आपको लेना पड़ता था और वहां भी क्रोमैटिक एबेरेशन आ रहा था। अब देखिए आपने डायरेक्ट मिरर यूज किया और मिरर का जो वजन होता है वो लेंस के कंपैरिजन बहुत कम होता है।
तो आसानी से अपना काम हो गया, मतलब लाइट भी कलेक्ट हो गई, आईपीस की तरफ भी गई और मैग्नीफाइड इमेज भी हमको मिल गई और ज़्यादा हेवी हमको सिस्टम तैयार भी नहीं करनी पड़ी। इस प्रकार से ये न्यूटोनियन Telescope काम करता है। और ऐसा ही एक है कैसेग्रेन Telescope, इसमें थोड़ा सा बदलाव है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि कैसेग्रेन Telescope काम कैसे करता है। तो कैसेग्रेन Telescope में, तो जो आपका कैसेग्रेन Telescope होता है, तो कैसेग्रेन Telescope में हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम लेते हैं कॉन्केव मिरर, सेलेस्टियल बॉडी से लाइट आएगी और यहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद में इसके ऊपर पड़ेगी। तो ये क्या है आपका, ये है आपका कॉन्वेक्स मिरर, ये है आपका कॉन्वेक्स मिरर। तो पहले आपने क्या यूज किया, कॉन्केव मिरर। कॉन्केव ऊपर के कॉन्केव मिरर के ऊपर लाइट, सेलेस्टियल बॉडी से आने वाली लाइट जो है वो इसके ऊपर पड़ रही है और यहाँ से रिफ्लेक्ट होने के बाद में कॉन्वेक्स मिरर के ऊपर लाइट पड़ रही है। अब यहाँ से लाइट क्या होगी, रिफ्लेक्ट होगी। रिफ्लेक्ट होने के बाद में देखिए ये जो कॉन्केव मिरर है इसके, इसके सेंटर में यहाँ पे एक होल बनाया हुआ है, इसके सेंटर में यहाँ पे होल बनाया हुआ है और इस होल के थ्रू ये जो लाइट है वो किसकी तरफ जाएगी, आईपीस की तरफ जाएगी। मतलब यहाँ पे आईपीस कॉन्केव मिरर के पीछे ही लगाया हुआ है। यहाँ पे जो आईपीस है वो कहाँ पे लगाया हुआ है, कॉन्केव मिरर के पीछे ही लगाया हुआ है। और फिर हमें यहाँ पे मिलने वाली है magnified image of that celestial body. तो ये है आपका कैसेग्रेन Telescope. यही डिफरेंस है कि कैसेग्रेन Telescope में आप क्या करते हो, कॉन्वेक्स मिरर का उपयोग करते हो, और जो न्यूटोनियन Telescope होता है उसके अंदर आप कोई भी कॉन्वेक्स मिरर का उपयोग नहीं करते हो। न्यूटोनियन Telescope में हम क्या करते हैं, बेसिकली न्यूटोनियन Telescope में हम ओनली कॉन्केव मिरर का यूज करते हैं और प्लेन मिरर का यूज करते हैं। और कैसेग्रेन में किसका उपयोग करते हैं हम, कैसेग्रेन में कॉन्केव मिरर भी यूज हो रहा है और कॉन्वेक्स मिरर भी यूज हो रहा है। दोनों का यूज करके हम magnified image of celestial body यहाँ पे बना रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्या बोला गया है, in India we have several telescope with concave mirrors of 2 metre diameter that have been use for many years. तो इंडिया में हम रिफ्लेक्टिंग Telescope का भी उपयोग, उपयोग करते हैं और रिफ्लेक्टिंग Telescope जो हम यूज कर रहे हैं तो उनकी डायमीटर जो है, जो मिरर हमने यूज किया है तो उस मिरर की डायमीटर 2 मीटर के आसपास में होती है, राइट। और the biggest optical telescope in India, क्या बोला है, ऑप्टिकल Telescope. तो ऑप्टिकल Telescope भी हम इंडिया में यूज करते हैं, having, having a mirror of 3.6 metre diameter. Okay, तो इसमें भी हमने मिरर लगाया हुआ है। अब ये कहाँ पे है, Aryabhatta research institute of experimental science Nainital. तो नैनीताल में सबसे बड़ा एक ऑप्टिकल सेंटर हमारे देश का है।
This is the largest optical telescope in Asia. तो ये ठीक है ना, भारत का ही नहीं पूरे एशिया में सबसे बड़ा Telescope ये नैनीताल में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब देखिए Radio telescope. तो आपको पता है कि जो सेलेस्टियल बॉडी है उसमें से विजिबल लाइट तो निकलता ही है, लेकिन उसके साथ साथ में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो वेवलेंथ है, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जो रेडिएशन है वो भी उस सेलेस्टियल बॉडी के अंदर से निकलते हैं। तो कुछ सेलेस्टियल बॉडी उनके अंदर से रेडियो वेव्स भी क्या करते हैं, इमिट करते हैं, और इन रेडियो वेव्स को समझ करके उनके बारे में जानकारी हासिल करना बहुत सिंपल हो जाता है। तो ऐसे ही रेडियो वेव्स जो सेलेस्टियल बॉडी के अंदर से निकल रहे हैं तो उनको कैप्चर करने के लिए हम Radio telescope भी क्या करते हैं, बनाते हैं। तो many heavenly object emit radio waves in addition to visible radiation, we can not see this radiation by with our eyes, ठीक है ना। तो हम रेडियो जो विजिबल लाइट है उसी को हम देख सकते हैं, लेकिन ये जो रेडिएशंस है, कौन से रेडिएशन, रेडियो रेडिएशन, जो रेडियो वेव्स है वो हम नहीं देख पाते हमारी आँखों से। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, a special type of telescope is used to receive this rays, it is called radio telescope. तो हम क्या करते हैं, थोड़े स्पेशल टाइप के Telescope उसके लिए बनाते हैं और उसको बोला जाता है Radio telescope, इसको बोला जाता है Radio telescope, इसको बोला जाता है। It is made of, it is made from one और more dishes of parabolic, parabolic shape. तो ये जो डिशेस के बनाए जाते हैं, पैराबोलिक डिशेस के ये बनाए जाते हैं। As in optical telescope, the incident radio waves are reflected by these dishes and converge at the focus. A radio receiver is placed at the focal point. तो क्या करते हैं, ये पैराबोलिक डिश बनाते हैं और उसके सेंटर में क्या करते हैं, एक रेडियो रिसीवर लगाते हैं और उस रेडियो रिसीवर को the information gathered by this receiver is pass on to computer. तो जो रेडियो रिसीवर है वो क्या करता है, उस वेव को कंप्यूटर की तरफ पास करता है और वो कंप्यूटर फिर उस, उन वेव्स को एनालाइज करता है। तो उनका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस प्रकार से होता है। ये जो है जीएमआरटी, ठीक है ना, जीएमआरटी इसको बोला जाता है, ठीक है ना, जायंट मीटर इसको बोला जाता है। ये हमारे, अ, महाराष्ट्र में पुणे में ये स्थित है और उसको बोला जाता है जीएमआरटी, ठीक है ना, इसको बोला जाता है जायंट मीटर Radio telescope.
Giant metre radio telescope, ठीक है। रेडियो वेव जो होती है तो उसकी वेवलेंथ बहुत बड़ी होती है, मतलब वन मीटर के आसपास उसकी वेवलेंथ होती है। तो इन मीटर वेव्स को कलेक्ट करने के लिए ऐसे पैराबोलिक डिशेस बनाए जाते हैं। और इसके देखिए, इसकी जो फोकस पे, इसके फोकस पे क्या लगाया हुआ है, रेडियो रिसीवर लगाया हुआ है, और फिर ये कनेक्ट किया जाता है कंप्यूटर को ताकि वो उन रेडियो वेव्स को एनालाइज कर पाए। यस, तो महाराष्ट्र के पुणे में नारायण गांव में तो ये जो पूरा जीएमआरटी उसको उसका सेटअप पूरा किया गया है। 25 किलोमीटर के जो एरिया में इसको लगाया गया है और ये पूरे जो डिशेस है वो सेलेस्टियल बॉडीज से आने वाले रेडियो वेव्स को कलेक्ट करते हैं। तो जीएमआरटी एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है इंडिया का और दुनिया भर से लोग इसको देखने के लिए आते हैं, इसको एनालिसिस करने के लिए आते हैं। तो ये Radio Telescope इसको बोला जाता है। यस, तो इसी के साथ साथ ये जो हमारा लेक्चर है वो समाप्त हो चुका है। आपको करना क्या है, सॉल्व द डीपीपीज आपको सॉल्व करने हैं। सबसे पहले आप डीपीपी सॉल्व कीजिए, ये सबसे पहले आपका होमवर्क है। दूसरा आपका होमवर्क है कि draw the diagrams, draw the diagrams of Newtonian telescope, Cassegrain telescope, Cassegrain telescope and optical telescope. इन सब के आपको डायग्राम निकालने हैं। यस, ये आपका होमवर्क है, ये आपको कंप्लीट करना है। Then बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने पूरा लेक्चर देखा। इसके बाद और एक लेक्चर आएगा और फिर ये टॉपिक जो है ख़त्म हो जाएगा। तो उसके साथ साथ मुझे लगता है आपके नाइन्थ स्टैंडर्ड का जो physics का सिलेबस है तो इसी चैप्टर के साथ में पूरा समाप्त होने वाला है और जो भी अगला पार्ट रहेगा तो उसमें आपकी रिविजन्स बहुत सारे चलने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.